sig सात सौ सोलह राइफल का IP number one seven point six two M M SIG सात सौ सोलह राइफल से वाकफियत, राइफल को भरना, Ready, Make Safe और Fire करने का तरीका सिखाना है। शुरू शुरू का काम, बंदोबस्त की कार्रवाई, क्लास की गिनती ग्रुपों में बांट, हथियार और सामान का निरीक्षण। दोहराई, क्वेश्चन वन, इन्फेंट्री बटालियन में कौन कौन से असॉल्ट राइफल इस्तेमाल किए जाते हैं? आंसर, insas rifle और A K forty seven. Question two, INSAS rifle का कारगर रेंज कितना होता है? 400 मीटर। पहुंच, हमारी सेना को और अधिक मॉडर्न बनाने के लिए sig सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल को हमारी सेना में शामिल किया गया है। नया हथियार होने के कारण हर एक जवान को इस हथियार के बारे में जानकारी होना निहायत ही ज़रूरी है, ताकि ज़रूरत पड़ने पर इस हथियार का भरपूर फ़ायदा उठाया जा सके। उद्देश्य, seven point six two M M SIG सात सौ सोलह राइफल से वाकफियत, राइफल को भरना, Ready, Make Safe और Fire करने का तरीका सिखाना है। उद्देश्य दोबारा सुने, seven point six two M M SIG सात सौ सोलह राइफल से वाकफियत, राइफल को भरना, Ready, Make Safe और Fire करने का तरीका सिखाना है। सामान, seven point six two M M SIG सात सौ सोलह rifle, magazine, bayonet, accessory pouch, चिंदी, long easel, metallic board, chalk, duster और ग्राउंड शीट या ट्रेनिंग मैट्रेस। सबक को चार भागों में सिखाऊंगा। भाग एक, sig सात सौ सोलह राइफल की विशेषताएं और टेक्निकल डाटा। भाग दो, खोलना, हिस्से पुर्जों के नाम, काम और जोड़ने का तरीका। भाग तीन, एसेसरीज से वाकफियत और सफाई करने का तरीका। भाग चार, भरना, Ready, Make Safe और Fire करने का तरीका। तो चलिए भाग एक का नमूना, विशेषताएं और टेक्निकल डाटा। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं विशेषताएं। ये यूएसए का बना हुआ है। सिंगल शॉट और ऑटो Fire की सुविधा दी गई है। एयर कूल्ड बैरल है। एयरक्राफ्ट ग्रेड के एल्यूमिनियम एलॉय मेटल का इस्तेमाल किया गया है। सेफ्टी लीवर और मैगजीन कैच की सुविधा दोनों तरफ दी हुई है। एडजस्टेबल बट स्टॉक छः पोजीशन का है। इजेक्शन स्लॉट और मैगजीन दोनों के डस्ट कवर की सुविधा दी गई है। फॉरवर्ड असिस्ट की सुविधा, अपर और नीचे पिकतनी रेल की सुविधा दी गई है। गैस ऑपरेटेड है। डायरेक्ट इम्पिंजमेंट की सुविधा दी गई है। पिस्टल ग्रिप में क्लीनिंग का सामान रखने की सुविधा दी गई है। Forward side and rear side को करेक्शन देने के लिए टूल की ज़रूरत नहीं है।
Technical data made in USA calibre 7.62 mm weight seven three point eight two K G weight again फिर से बोल रहा हूँ वेट है 3.82 के जी का। मैगजीन वेट खाली magazine 164 gram length with extended butt 955 mm length with close butt 873 mm barrel length 406 mm grooves 6 right hand side rifling pitch 254 mm sight radius 527 mm कारगर रेंज पूरे 500 मीटर का। Muzzle velocity 800 metre per second. Eye relief 3 to 4 inch rate of fire 650 round to 850 round per minute. Barrel and gas tube का life 15000 round depend on condition. Bolt washer life 10000 round मतलब ten thousand round. Flash hider बनावट, flash suppressor. Mechanical safety lock, unlock, ejector और pin. Trigger pull 1.8 KG to 4 KG means चार से नौ पाउंड। बनावट। Barrel and bolt carrier inner portion जो है chrome plated, body alloy aluminium, stock open sight pistol grip magazine plastic का है। अभ्यास, ये था भाग एक का नमूना, अभी होगा अभ्यास। पूरे क्लास से अभ्यास कराया जाए। खोलना, हिस्से पुर्जों के नाम, काम और जोड़ना। खोलना, मैगजीन कैच को दबाते हुए मैगजीन को उतारें। चार्जिंग हैंडल के लॉकिंग कैच को दबाते हुए चार्जिंग हैंडल को पीछे खींचें, राइफल को चार्ज करें और यकीन करें चार्जिंग हैंडल आगे हो। टेक डाउन पिन को बाएँ से अंदर की ओर पुश करें और दाहिनी तरफ से बाहर की ओर खींचें। पिवट पिन को टेक डाउन पिन की तरह बाहर की ओर खींचें और लोअर रिसीवर कवर को अलग करें। चार्जिंग हैंडल को अनलॉक करते हुए थोड़ा पीछे की ओर खींचें और बोल्ट कैरियर को बाहर निकालें। चार्जिंग हैंडल को पूरा पीछे खींचें और नीचे की ओर दबाते हुए बाहर निकालें। इस प्रकार सिक्स सात सौ सोलह राइफल पांच भागों में खुलता है। Upper receiver assembly, charging handle assembly, bolt carrier assembly, lower receiver assembly और मैगजीन असेंबली।
नोट, बोल्ट को बोल्ट कैरियर से निकालने के लिए फायरिंग पिन और कैम को निकालें। फायरिंग पिन निकालने के लिए फायरिंग पिन लॉकिंग पिन को निकालें और फायरिंग पिन को बाहर निकालें। बोल्ट को अंदर की तरफ पुश करें और कैम को ऊपर उठाते हुए कैम को बाहर निकालें। बोल्ट को रोटेट करते हुए आगे की ओर खींचते हुए बोल्ट को बोल्ट कैरियर से अलग करें। एक्सट्रैक्टर को खोलने के लिए एक्सट्रैक्टर को नीचे दबाते हुए ड्रिफ्ट की मदद से एक्सट्रैक्टर लॉकिंग पिन को बाहर निकालें। एक्सट्रैक्टर लॉकिंग पिन दोनों तरफ खोला और जोड़ा जा सकता है। बफर को बफर ट्यूब से अलग करने के लिए प्लंजर को नीचे की तरफ दबाते हुए बफर को ऊपर की तरफ उठाते हुए बफर विथ स्प्रिंग बाहर निकालें। ये देख लीजिए पूरा parts. Upper receiver assembly, upper portion rail, lower portion rail, flash hider, barrel, barrel locking lug, gas tube, chamber, ejection slot, dust cover, case reflector, forward assist, housing for take down और pivot pin. Open sight, front open sight, fore sight tip protector और elevation knob, rear open sight, small and large aperture deflection knob, protector. इसमें दो एपर्चर होल दिया है। स्मॉल एपर्चर को दिन के समय जब साफ मौसम हो और बिग एपर्चर होल की मदद से हम रात के समय और जब खराब मौसम पर Fire करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। चार्जिंग हैंडल, लॉकिंग कैच और lug, bolt carrier, firing pin, firing pin, locking pin, camway, gas key, bolt, bolt, bolt locking lug, ejector, feeding lug, gas ring, extractor, extractor spring, extractor locking pin और cam pin. Lower receiver assembly, stock, release catch, sling loop, retaining spring, buffer plunger, selective lever, trigger, magazine catch, bolt catch, pivot pin, take down pin. Magazine dust cover, case, spring, base plate, platform, lips, stud, follower. जोड़ना। सबसे पहले छोटे हिस्से पुर्जों को जोड़ लिया जाए। जिस पुर्जे को लास्ट में खोला गया है उसे सबसे पहले जोड़ा जाए। एक्सट्रैक्टर को जोड़ने के लिए एक्सट्रैक्टर को अपनी जगह पर रखें और एक्सट्रैक्टर को नीचे पुश करें और एक्सट्रैक्टर लॉकिंग पिन लगाएँ। बोल्ट को बोल्ट कैरियर में फिट करते समय एक्सट्रैक्टर दाहिने तरफ और गैस रिंग के कटाव नीचे की तरफ होना चाहिए। बोल्ट को दाएं बाएं रोटेट करते हुए अंदर की ओर पुश करें। ध्यान रहे, बोल्ट को जोड़ते समय थपकी ना लगाएं और ना ही ज़बरदस्ती करें। गैस रिंग टूटने का खतरा रहता है और कैम को लगाएं। फायरिंग पिन को बोल्ट कैरियर में दाखिल करें। फायरिंग पिन लॉकिंग पिन लगाएं। अपर रिसीवर कवर को लें और चार्जिंग हैंडल की स्टड को और रिसीवर कवर में ऊपर और अंदर की तरफ बना, बने हुए रिसेस को मिलाते हुए चार्जिंग हैंडल को थोड़ा ऊपर उठाते हुए थोड़ा आगे पुश करें। बोल्ट कैरियर को लें। बोल्ट कैरियर को अंदर पुश करने से पहले कैम आगे होना चाहिए। गैस की को ऊपर की ओर करते हुए ऊपर रिसीवर कवर में दाखिल करें और बोल्ट कैरियर को आगे पुश करें। अब बोल्ट कैरियर और चार्जिंग हैंडल दोनों को आगे पुश करें जब तक क्लिक की आवाज़ ना आए। बफर स्प्रिंग को लगाने से पहले यकीन करें कि हैमर नीचे बैठा हो। बफर स्प्रिंग को स्टॉक में दाखिल करें। बफर को अंदर की तरफ दबाएं और छोड़ दें। अपर बॉडी असेंबली और लोअर बॉडी असेंबली को जोड़ने के लिए पहले पिवट पिन और बाद में टेक डाउन पिन को लगा दें। राइफल को चार्ज करें और सिस्ट लेते हुए ट्रिगर प्रेस करें। ये था भाग दो का नमूना। अभी होगा अभ्यास। पूरे क्लास से अभ्यास कराया जाएगा। भाग तीन, नमूना। एसेसरी से वाकफियत और सफाई करने का तरीका। Accessory first, bayonet with cover, carrying sling, accessory pouch, cleaning rod छः section, chamber brush, bore brush, oil bottle, cleaning cloth, cleaning brush. सफाई करने का तरीका। सबसे पहले अपर रिसीवर को लोअर रिसीवर असेंबली से अलग करें। बोल्ट कैरियर को बाहर निकालें। सिक्स सेक्शन क्लीनिंग रॉड को जोड़ दें और बोर ब्रश को लगाएं।
बोर ब्रश की मदद से बैरल की सफ़ाई करें। चैम्बर ब्रश को रॉड के साथ लगाएँ और चैम्बर की सफ़ाई करें। रॉड के साथ क्लोथ लगाकर बैरल की सफ़ाई करें। क्लीनिंग क्लोथ की मदद से राइफल के बाहरी हिस्से पुर्जों को साफ़ करें। सफ़ाई करते समय ध्यान में रखने वाली बातें। सिग राइफल की बॉडी एलॉय एल्यूमिनियम की बनी हुई है, इसलिए इसकी बॉडी में ऑयल और पेंट ना लगाएँ। सफ़ाई करते समय क्लीनिंग रॉड को बैरल के साथ टच न करें और रॉड को पूरा आगे पीछे जाने दें। गैस की और गैस ट्यूब को साफ़ न करें। बोल्ट और बोल्ट कैरियर की बाहरी बॉडी को लोहे की तार वाले ब्रश से साफ़ ना करें। बैरल की सफ़ाई करने के बाद बैरल में तेल ना लगाएँ। बैरल की सफ़ाई के दौरान गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें। ओनली मूवेबल पार्ट्स को तेल लगाएँ। लुब्रिकेंट चार डिग्री से अधिक टेम्परेचर के लिए ओ एक्स फिफ्टी टू, चार डिग्री से माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस के लिए ओ एक्स थर्टीन, माइनस अठारह डिग्री सेल्सियस से माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस के लिए O X thirteen plus S K O superior kerosene oil one ratio one, minus चालीस डिग्री सेल्सियस से माइनस पचास डिग्री सेल्सियस के लिए ओ एक्स तेरह प्लस एस के ओ मतलब सुपीरियर केरोसिन ऑयल दो रेशियो तीन। ये था भाग तीन का नमूना। अभी होगा अभ्यास, पूरे क्लास से अभ्यास कराया जाए। भाग चार, भरना, Ready, Make Safe और Fire करने का तरीका। भर पोजीशन, चलती हुई हालात में बाएँ पांव को टारगेट की तरफ़ अलाइन करें। राइफल को बदन के आगे लाएँ। इस पोजीशन में देखने वाली बातें। बायां पांव टारगेट के सीध में, दाहिना पांव कद के मुताबिक दाहिने, बाएँ हाथ की पकड़ फोर हैंड गार्ड पर, दाहिने हाथ की पकड़ पिस्टल ग्रिप पर, बैरल और निगाह सामने और बट दाहिने बगल में। राइफल को भरना। भर के आदेश पर यकीन करें कि सेफ्टी लीवर की पोजीशन एस पर ना हो। मैगजीन कैच को दबाते हुए खाली मैगजीन को निकालें। पाउच से भरा हुआ मैगजीन लें। मुलाहिजा करते हुए मैगजीन वे में फिट करें। यकीन करें मैगजीन फिट। बाएँ हाथ को फोर हैंड गार्ड पर ले जाएँ। Ready. Ready के आदेश पर राइफल को चार्ज करें। सेफ्टी लीवर को सिंगल शॉट और ऑटो Fire पर करें। फायरिंग पोजीशन इख्तियार करें और कलमे वाली उंगली को ट्रिगर पर ले जाएँ। अगले हुक्म का इंतज़ार करें। Make safe.
कलमे वाली उंगली को ट्रिगर से बाहर निकालें, मैगजीन को उतारें, राइफल को दो बार चार्ज करें, दुरुस्त शिस्त लेते हुए ट्रिगर को प्रेस करें, पाउच से भरा हुआ मैगजीन लें, मुलाहिजा करते हुए मैगजीन को फिट करें और यकीन करें कि मैगजीन फिट। ड्रिलिंग पोजीशन इख्तियार करें, गिरे हुए राउंड को साफ करके मैगजीन में भरें। खाली करना। मेक सेफ और खाली कर में अंतर सिर्फ इतना होता है कि मेक सेफ के दौरान अंत में भारी मैगजीन चढ़ा दिया जाता है और खाली कर में खाली मैगजीन चढ़ाया जाता है। Fire करने का तरीका। इस राइफल से दो किस्म का Fire किया जाता है, single shot, auto fire. Single shot, उस्ताद लेइंग पोजीशन इख्तियार करने के बाद Ready तक की कार्रवाई बिना बयान के साथ करें। इस प्रकार से Ready तक की कार्रवाई हो जाने के बाद दुरुस्त शिस्त अलाइनमेंट और साइड पिक्चर हासिल करें। दिमागी तौर पर शरीर के उन अंगों को चेक करें जो राइफल को मजबूत पकड़ हासिल करने में मदद करते हैं, जैसे बायां हाथ, दाहिना हाथ, कंधा और सिर। अब सांस को नॉर्मल हालात में चलने दें। फोर साइड टिप छः बजे और बारह बजे की लाइन में हटकर करनी करनी चाहिए। अब सांस को काबू रखते हुए दुरुस्त ट्रिगर ऑपरेशन की कार्रवाई करें। ध्यान रहे, सांस को 10 सेकंड से ज़्यादा काबू ना किया जाए, जिससे ट्रिगर ऑपरेशन के दौरान बाधा ना पड़े। गोली Fire होने के बाद उसी पकड़, पोजीशन और शिस्त को कायम रखते हुए फोर साइड टिप की मूवमेंट को चेक करें। फोर साइड टिप जहां पॉइंट कर रही होगी, गोली तकरीबन उसी जगह पर लगी होगी। अब सांस को छोड़ दें और मार को पुकारें। स्टॉप। Fire करते समय टारगेट इलाके में कोई जानदार वस्तु आ जाए या टारगेट के दौरान आदेश मिले स्टॉप, तो कार्रवाई इस प्रकार करें। कलमे वाली अंगुली को ट्रिगर से बाहर निकालें, बट और कंधे का मिलाप तोड़ें, सिलेक्टिव लीवर की पोजीशन को एस पर करें और अगले हुक्म का इंतजार करें। Go on. अगर टारगेट इलाके के से जानदार वस्तु हट जाए या ट्रेनिंग के दौरान आदेश मिले गो ऑन, तो कार्रवाई इस प्रकार करें। सिलेक्टिव लीवर की पोजीशन को पहले वाली पोजीशन पर करें, बट और कंधे का मिलाप करें और राइफल को Fire में शामिल करें। यहाँ तक ये बयान और कार्रवाई में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल सवाल नहीं तो खाली कर। ऑटो Fire के बारे में खड़े होकर बयान करना है। ऑटो Fire. जब फायरर सेलेक्टिव लीवर की पोजीशन को ऑटो पर करके ट्रिगर प्रेस करता है तो दो या दो अधिक राउंड फायर होता है तो उसे ब्रोस्ट फायर कहते हैं। ब्रोस्ट फायर तब तक होगा जब तक ट्रिगर पर दबाव हो और मैगजीन में राउंड हो। ऑटो फायर में स्टॉप और गो ऑन की कार्रवाई सिंगल शॉट की तरह ही होती है। ऑटो फायर में एक मिनट में 650 से 850 राउंड रेट ऑफ फायर होता है। ये था नमूना, अभी होगा इसी का अभ्यास। संक्षेप, शुरू शुरू का काम में क्लास की गिनती ग्रुप में बांट किया गया। पहला लेसन होने के कारण हथियार सामान का निरीक्षण में मेरे द्वारा किया गया। बंदोबस्त की कार्रवाई पहले से ही कर ली गई थी, मेरे द्वारा चेक की गई। दोहराई पिछले लेसन से दो सवाल पूछ कर लिया गया। उद्देश्य को दोहराया गया। सामान को स्मॉल पॉइंटर की मदद से दर्शाया गया। सबक को चार भागों में सिखाया गया। भाग एक, विशेषताएं और टेक्निकल डाटा। सिक्स सात सौ सोलह का वेट कितना है? Three point eight two K G। भाग दो, खोलना, हिस्से पुर्जों के नाम, काम और जोड़ना। क्वेश्चन, सिक्स सात सौ सोलह कितने भागों में खुलती है? पांच भागों में खुलती है। भाग तीन, एसेसरी से वाकफियत और सफाई करने का तरीका। सिक्स सात सौ सोलह की क्लीनिंग रॉड कितने सेक्शन की होती है? छः सेक्शन। भाग चार, भरना, Ready, make safe और फायर करने का तरीका। सिक्स सात सौ सोलह का रेट ऑफ फायर कितना है? छः सौ पचास से आठ सौ पचास राउंड पर मिनट। यहाँ पर लेसन संक्षेप सहित समाप्त होता है। अभी भी पूरे लेसन में किसी स्टूडेंट का कोई सवाल? आपका अगला लेसन राइफल की चाल पड़ने वाली रोके और उन्हें दूर करने का तरीका।